नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। मैं रंजीत पांडे आप सभी के लिए इस वीडियो में जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर्स के 60 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आया हूं। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, हमारे इस वीडियो में जो भी प्रश्न आपके लिए बनाए गए हैं हर एग्जाम को टारगेट करते हुए सेट किए गए हैं। तो वीडियो को पूरा देखिए और चेक करिए कितने क्वेश्चंस आपसे सही हो रहे हैं। इससे आपको आपकी तैयारी पता चलेगी। अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, जिससे रोज के वीडियोस की अपडेशन आपको नोटिफिकेशन से मिल सके। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके अपने ग्रुप्स में अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें। चलिए हम शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न है, हाल ही में किस देश के क्रिकेटर शॉन मार्श ने प्रथम श्रेणी के क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो Shaun Marsh Australia cricket team के क्रिकेटर हैं, जिन्होंने क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। हाल ही में कहां भिखारी मुक्त शहर पहल शुरू की गई है? तो नागपुर में भिखारी मुक्त शहर पहल शुरू की गई है। हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के नए एमडी और सीईओ कौन नियुक्त हुए हैं? तो हिंदुस्तान यूनिलीवर के हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के नए एमडी और सीईओ रोहित जावा जी नियुक्त हुए हैं। किसे देश का पहला इलेक्ट्रिक तीर्थ यात्रा गलियारा मिलेगा? तो उत्तराखंड राज्य में देश का पहला इलेक्ट्रिक तीर्थ यात्रा गलियारा मिलेगा। हाल ही में जारी सिटी इंडेक्स 2023 में सबसे ज़्यादा महिला अरबपतियों की सूची में कौन शीर्ष पर रहा? तो सिटी इंडेक्स 2023 में सबसे ज़्यादा महिला अरबपतियों की सूची में अमेरिका शीर्ष स्थान पर रहा। भारतीय वायुसेना ने कितने डॉर्नियर टू डबल एट विमान खरीदने के लिए एच ए एल के साथ अनुबंध किया है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा भारत ने छः डॉर्नियर टू डबल एट विमान खरीदने के लिए एच ए एल के साथ में अनुबंध किया है। हाल ही में 19वीं बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय बैठक की अध्यक्षता किस देश के द्वारा की गई? तो बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय बैठक की अध्यक्षता थाईलैंड देश के द्वारा की गई, जो कि 19वीं बैठक थी। कौन सा राज्य चौथी महिला नीति पेश करेगा? तो महाराष्ट्र राज्य चौथी महिला नीति पेश करेगा। हाल ही में किस राज्य ने सबसे बड़े हस्तलिखित नोट्स का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? तो असम राज्य ने सबसे बड़े हस्तलिखित नोट्स का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। भारत और किस देश ने सेमीकंडक्टर पर समझौता करने की घोषणा की है? तो भारत और अमेरिका ने सेमीकंडक्टर पर समझौता करने की घोषणा की है। किस राज्य ने केंद्र से पोस्ता की खेती करने की अनुमति देने की आग्रह किया है? तो केंद्र से पोस्ता की खेती करने की अनुमति देने का आग्रह पश्चिम बंगाल ने किया है। हाल ही में किसने खेलो इंडिया 10 का दम टूर्नामेंट का उद्घाटन किया? तो खेलो इंडिया 10 का दम टूर्नामेंट का उद्घाटन अनुराग ठाकुर जी ने किया है। ईएमई इकाई की कमान संभालने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? तो ईएमई इकाई की कमान संभालने वाली पहली महिला अधिकारी गीता राणा जी बनी है। हाल ही में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री मुहिनुद्दीन यासीन को भ्रष्टाचार के आरोप में गिरफ्तार किया गया है? तो मलेशिया देश के पूर्व प्रधानमंत्री मोइनुद्दीन यासीन जी को भ्रष्टाचार के आरोप में गिरफ्तार किया गया है।
हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार कुपोषण से पीड़ित गर्भ महिलाओं की संख्या में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो कुपोषण से पीड़ित गर्भ महिलाओं की संख्या में 25 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। रिलायंस लाइफ साइंसेज को किस आईआईटी से जीन थेरेपी टेक्नोलॉजी का लाइसेंस मिला है? तो आईआईटी कानपुर ने रिलायंस लाइफ साइंसेज को जीन थेरेपी टेक्नोलॉजी का लाइसेंस दिया है। हाल ही में किस देश ने इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस बनाने का प्रस्ताव दिया है? तो इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस बनाने का प्रस्ताव भारत ने दिया है। हाल ही में एक्सिस म्यूचुअल फंड का नया एमडी और सीईओ किसे चुना गया है? तो एक्सिस म्यूचुअल फंड का नया एमडी और सीईओ बी गोप कुमार को चुना गया है। ऑर्गेनाइज्ड लीकोरिस यानी कि मुलेठी की खेती करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो ऑर्गेनाइज्ड मुलेठी की खेती करने वाला भारत का पहला राज्य हिमाचल प्रदेश बना है। सीआईएसएफ का चौवनवा स्थापना दिवस कब मनाया गया? तो 10 मार्च को सीआईएसएफ का चौवनवा स्थापना दिवस मनाया गया। हाल ही में नेपाल के नए राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? तो रामचंद्र पौडेल नेपाल के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं। संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट के अनुसार महिलाओं के लिए दुनिया का सबसे दमनकारी देश कौन सा है? तो अफगानिस्तान संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट के अनुसार महिलाओं के लिए दुनिया का सबसे दमनकारी देश है। किस राज्य के स्वास्थ्य मंत्री ने एक नया स्वास्थ्य कार्यक्रम आरोग्य महिला शुरू किया है? तो आरोग्य महिला स्वास्थ्य कार्यक्रम तेलंगाना राज्य के स्वास्थ्य मंत्री ने शुरू किया है। अशोक लेलैंड ने कहा all women production line launch की है? तो तमिलनाडु में अशोक लेलैंड कंपनी ने ऑल विमेन प्रोडक्शन लाइन शुरू की है। हाल ही में किसने स्वतंत्रता के लिए भारत का संघर्ष गांधीवादी युग नामक पुस्तक का विमोचन किया है? तो स्वतंत्रता के लिए भारत का संघर्ष गांधीवादी युग नामक पुस्तक का विमोचन वी राम सुब्रमण्यम ने किया है। हाल ही में आयुष मंत्रालय कहाँ योग महोत्सव 2023 का आयोजन करेगा? तो नई दिल्ली में आयुष मंत्रालय 2023 का ये योग महोत्सव 2023 का आयोजन करेगा। भारत के लिए सबसे कम गेंद में 50 विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? तो अक्षर पटेल भारत के लिए सबसे कम गेंद में 50 विकेट लेने वाले गेंदबाज बने हैं। हाल ही में टेक महिंद्रा ने किसे एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया है? तो टेक महिंद्रा ने मोहित जोशी को एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया है। हाल ही में एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन कहाँ खुलेगा? तो जम्मू कश्मीर में एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन खुलेगा। हाल ही में किसके द्वारा लिखित उपन्यास पागल खाना को व्यास सम्मान 2022 के लिए चुना गया है? तो डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी द्वारा लिखित उपन्यास पागल खाना को व्यास सम्मान 2022 के लिए चुना गया है। किस देश का माउंट मेरापी ज्वालामुखी फटा है? तो इंडोनेशिया में स्थित है ये माउंट मेरापी नामक ज्वालामुखी। एससीओ सुप्रीम कोर्ट ने मुख्य न्यायाधीशों की बैठक कहाँ आयोजित की है? तो एससीओ सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीशों की बैठक जो है नई दिल्ली में आयोजित हुई है। Supreme audit institution 20, supreme audit institution 20 की पहल, पहली बैठक कहाँ पर शुरू हुई? तो सुप्रीम ऑडिट इंस्टीट्यूशन 20 की पहली बैठक गुवाहाटी में आयोजित हुई।
हाल ही में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कहा मेथनॉल से चलने वाली बसों का अनावरण किया है? तो बेंगलुरु में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी जी ने मेथनॉल से चलने वाली बसों का अनावरण किया है। हाल ही में चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप का आयोजन असम राज्य में किया जाएगा। भारत के ट्रैप शूटर पृथ्वीराज तोंडाईमन ने आईएसएसएफ स्पोर्ट्स शूटिंग विश्व कप में कौन सा पदक जीता है? तो शूटिंग स्पोर्ट्स में शूटर पृथ्वीराज टोंडाईमन ने कांस्य पदक जीता है। हाल ही में किस आईआईटी के वैज्ञानिकों ने नए जीवाणु रोधी अणु IIT R double O six nine three की खोज की है? तो ये आईआईटी रुड़की के वैज्ञानिकों ने नए जीवाणुरोधी अणु की खोज की है। हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा दुनिया के सबसे लंबे रेलवे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया है? तो कर्नाटक में नरेंद्र मोदी जी ने दुनिया के सबसे लंबे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया है। किस राज्य में H three N two influenza virus में पहली मौत दर्ज की गई है? तो H three N two influenza virus में पहली मौत कर्नाटक में दर्ज हुई है। किसने बेंगलुरु मैसूर एक्सप्रेसवे का उद्घाटन किया है? तो बेंगलुरु मैसूर एक्सप्रेसवे का उद्घाटन नरेंद्र मोदी जी ने किया है। हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार भूस्खलन सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा? तो भूस्खलन सूचकांक में ये टिहरी और रुद्रप्रयाग ये दोनों ही शीर्ष पर रहे हैं। हाल ही में एनएसएसी की छठी बैठक की अध्यक्षता कौन करेंगे? तो पीयूष गोयल एनएसएसी की छठी बैठक की अध्यक्षता करेंगे। किसे एलआईसी का अंतरिम चेयरमैन नियुक्त किया गया है? तो सिद्धार्थ मोहंती को एलआईसी का अंतरिम चेयरमैन नियुक्त किया गया है। किस बैंक ने आधार हाउसिंग फाइनेंस के साथ सह उधार साझेदारी की है? तो यस बैंक ने आधार हाउसिंग फाइनेंस के साथ में सह उधार साझेदारी पेश की है। हाल ही में पार्किंग के लिए डिजिटल करेंसी स्वीकार करने वाली भारत की पहली मेट्रो कौन सी बनी है? तो कोची मेट्रो पार्किंग के लिए डिजिटल करेंसी स्वीकार करने वाली भारत की पहली मेट्रो बनी है। किस देश ने इलीगल माइग्रेशन बिल पेश किया है? तो यूके ने इलीगल माइग्रेशन बिल पेश किया है। हाल ही में मुख्य चुनाव आयुक्त ने कहा वोट फेस्ट 2023 का उद्घाटन किया है? तो मुख्य चुनाव आयुक्त ने वोट फेस्ट 2023 का उद्घाटन बेंगलुरु शहर में किया है। हाल ही में केंद्र सरकार ने बीएसएफ भर्ती में पूर्व अग्निवीरों के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की है? तो 10 प्रतिशत आरक्षण की घोषणा पूर्व अग्निवीरों के लिए की है। किसानों के लिए वित्त पोषण के लिए किस बैंक ने केंद्रीय भंडारण निगम के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? तो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग एमओयू पर हस्ताक्षर पीएनबी ने ये केंद्रीय भंडारण निगम के साथ में हस्ताक्षर किए हैं। हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री भारत की आधिकारिक यात्रा पर आ रहे हैं? तो जापान के प्रधानमंत्री भारत की आधिकारिक यात्रा पर आ रहे हैं।
हाल ही में चीन की संसद में नए प्रीमियर के रूप में किसे नामित किया गया है? तो नए प्रीमियर के रूप में ली कियांग को चीन की संसद में नामित किया गया है। किस देश के द्वारा हिंद महासागर क्षेत्र में ट्रोपेक्स 2023 अभ्यास आयोजित किया गया? तो भारत के द्वारा हिंद महासागर क्षेत्र में ट्रोपेक्स 2023 अभ्यास आयोजित किया गया। दुर्लभ पतंगे की प्रजाति माइम्यूसेमिया सुलह सीलोनिका को किस राज्य में देखा गया है? तो माइम्यूसेमिया सीलोनिका दुर्लभ पतंगे की प्रजाति केरल राज्य में देखी गई है। किस राज्य की कैबिनेट ने नई खेल नीति 2023 को मंजूरी दी है? तो नई खेल नीति कैबिनेट उत्तर प्रदेश सरकार की इसने मंजूरी दी है। Golden city gate tourism award समारोह किस देश में आयोजित किया गया है? तो golden city gate tourism award Germany देश में आयोजित किया गया है। हाल ही में भारतीय रेलवे ने किस स्टेशन से भारत गौरव ट्रेन शुरू की है? तो मुंबई स्टेशन से भारतीय रेलवे ने भारत गौरव ट्रेन शुरू की है। हाल ही में किसने अहमदाबाद में आभासी रूप से किस विकास परियोजना का उद्घाटन किया है? तो अहमदाबाद में आभासी रूप से विकास परियोजनाओं का उद्घाटन अमित शाह जी ने किया है। किसके द्वारा लिखित पुस्तक Mundaka Upanishad the gateway to eternity का विमोचन हुआ है? तो Mundaka Upanishad the gateway to eternity का विमोचन डॉक्टर कर्ण सिंह के द्वारा लिखित पुस्तक है, इसका हुआ है। हाल ही में भारत और कौन सा देश आर्थिक रक्षा संबंधों को मजबूत करने पर सहमत हुए हैं? तो भारत और ऑस्ट्रेलिया आर्थिक रक्षा संबंधों को मजबूत करने पर सहमत हुए हैं। ईरान और कौन सा देश एक दूसरे के देश में दूतावास खोलने को सहमत हुए हैं? तो ईरान और सऊदी अरब एक दूसरे के देश में दूतावास खोलने को लेकर सहमत हुए हैं। तो दोस्तों ये थे सिक्सटी क्वेश्चंस। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएँ। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, जिससे नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल नॉलेज पंडित पर। मैं रंजीत पांडे आप सभी के लिए इस वीडियो में 60 जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस लेकर आया हूं। ये क्वेश्चंस हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और पिछले कई वर्षों से पूछे भी जा रहे हैं, अलग अलग प्रतियोगी परीक्षाओं में इनको पूछा गया है। चेक करिए क्या ये क्वेश्चन आपसे बन रहे हैं। अगर आपने कहीं से भी पढ़ाई की है तो मैक्सिमम क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हुए ज़्यादा से ज़्यादा आप आंसर सही कर पाएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, जिससे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहे आपके लिए। लाइक करके अपने ग्रुप्स में ज़रूर शेयर करिएगा। चलिए हम शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहला प्रश्न है, वर्ष 2022 के लिए आईसीसी सर्वश्रेष्ठ पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेटर कौन चुने गए हैं? तो वर्ष 2022 के लिए आईसीसी सर्वश्रेष्ठ पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेटर जो है सूर्य कुमार यादव चुने गए हैं। ICC men's cricketer of the year 2022 किसे चुना गया है? तो ICC men's cricketer of the year 2022 Babar Azam चुने गए हैं। इंडिया ओपन बैडमिंटन चैंपियनशिप के पुरुष एकल का टाइटल किसने जीता है? तो इंडिया ओपन बैडमिंटन चैंपियनशिप के पुरुष एकल का टाइटल कुल्लू लावुत विति दर्शन ने जीता है। ICC player of the month कब शुरू हुआ? तो जनवरी 2021 से ICC player of the month शुरू हुआ था।
वर्ल्ड कप में वर्ल्ड कप में गोल करने वाला पहला फुटबॉलर कौन बना है? तो पाँच वर्ल्ड कप में गोल करने वाला पहला फुटबॉलर जो है क्रिस्टियानो रोनाल्डो बने हैं। एशियाई खेल का नामकरण किसने किया? तो जवाहरलाल नेहरू जी ने एशियाई खेलों का नामकरण किया था। लेवर कप 2022 का विजेता कौन रहा? तो लेवर कप 2022 का विजेता विश्व टीम रही। प्रिंस ऑफ वेल्स कप किस खेल से संबंधित है? तो Prince of Wales cup hockey खेल से संबंधित है। ए I F F के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो Kalyan Chaubey A I F F के वर्तमान अध्यक्ष हैं। अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ ए I F F के अध्यक्ष कौन है? तो अभी हमने पढ़ा, तो कल्याण चौबे जी अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ यानी कि ए I F F के अध्यक्ष हैं। भारतीय ओलंपिक संघ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो भारतीय ओलंपिक संघ के वर्तमान अध्यक्ष अनिल खन्ना जी हैं। टी ट्वेंटी में शतक लगाने वाली पहली महिला कौन है? तो टी ट्वेंटी में शतक लगाने वाली पहली महिला डिएंड्रा डॉटिन है। भारतीय खेल प्राधिकरण के महानिदेशक कौन है? तो भारतीय खेल प्राधिकरण के महानिदेशक संदीप प्रधान जी हैं। भारतीय खेल प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन है? तो अध्यक्ष संदीप प्रधान जी हैं। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन पूछने का तरीका अलग है, महानिदेशक संदीप प्रधान और अध्यक्ष संदीप प्रधान, यानी कि शब्द एक ही है, आंसर एक ही है। मार्टिना नवरातिलोवा ने पहला फ्रेंच ओपन एकल खिताब कब जीता? तो मार्टिना नवरातिलोवा ने पहला फ्रेंच ओपन एकल खिताब 5 जून उन्नीस सौ बयासी को जीता था। इलेक्ट्रा गोल्ड कप किस खेल से संबंधित है? तो Electra gold cup table tennis खेल से संबंधित है। स्वेथलिंग कप किस खेल से संबंधित है? तो स्वेथलिंग कप टेबल टेनिस से संबंधित है। 5000 टेस्ट रन बनाने वाले पहले बांग्लादेशी बल्लेबाज कौन है? तो मुशफिकुर रहीम 5000 टेस्ट रन बनाने वाले बांग्लादेशी पहले बल्लेबाज हैं। चौबीसवें डेफ ओलंपिक्स 2021 की मेजबानी किस देश ने की थी? तो चौबीसवें डेफ ओलंपिक्स 2021 की मेजबानी ब्राज़ील ने की थी। दीपक पूनिया का संबंध किस खेल से है? तो दीपक पूनिया कुश्ती खेल से संबंधित है। तस्नीम मीर का संबंध किस खेल से है? तो तस्नीम मीर बैडमिंटन खेल से संबंधित है। फीफा विश्व कप विजेता पुरस्कार राशि कितनी है? तो 316 करोड़ रुपए फीफा विश्व कप पुरस्कार विजेता की राशि है। दोहरा शतक बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन है? तो दोहरा शतक बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी पाली उमरगीर हैं। विजय हजारे ट्रॉफी की शुरुआत कब से हुई? तो विजय हजारे ट्रॉफी की शुरुआत वर्ष 2002-2003 से हुई। टी ट्वेंटी में हैट्रिक लेने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर खिलाड़ी कौन है? तो टी ट्वेंटी में हैट्रिक लेने वाले पहले भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी दीपक चाहर हैं। द विनिंग सिक्सर पुस्तक के लेखक कौन है? तो द विनिंग सिक्सर पुस्तक के लेखक डब्ल्यू वी रमन हैं।
मुर्गप्पा गोल्ड कप किस खेल से संबंधित है? तो मुर्गप्पा गोल्ड कप हॉकी खेल से संबंधित है। बॉम्बे गोल्ड कप किस खेल से संबंधित है? तो हॉकी से बॉम्बे गोल्ड कप संबंधित है। स्वतंत्र भारत के पहले व्यक्तिगत ओलंपिक पदक विजेता कौन है? तो स्वतंत्र भारत के पहले व्यक्तिगत ओलंपिक पदक विजेता खशाबा जाधव जी हैं। शीतकालीन ओलंपिक खेल कब शुरू हुए? तो 1924 से शीतकालीन ओलंपिक खेल शुरू हुए। सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम किसने जीते हैं? तो राफेल नडाल ने सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम जीते हैं। मैग्नस कार्लसन किस खेल से संबंधित हैं? तो मैग्नस कार्लसन शतरंज खेल से संबंधित हैं। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष कौन है? तो अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष नरेंद्र बत्रा जी हैं। शतरंज में प्रथम विश्व चैंपियनशिप चैंपियन भारतीय कौन है? तो शतरंज में प्रथम विश्व चैंपियन भारतीय सात बार रहे हैं। राइट आंसर हो जाएगा। शतरंज में प्रथम विश्व चैंपियन यानी कि भारत कितने बार विश्व चैंपियन के रूप में उभरा है? तो सात बार शतरंज में रहा है। भारत का वर्तमान खेल मंत्री कौन है? तो अनुराग ठाकुर जी भारत के वर्तमान खेल मंत्री हैं। लियोनेल मेसी ने बैलन डी और अवार्ड कितनी बार जीता है? तो लियोनेल मेसी ने बैलन डी और अवार्ड सात बार जीता है। बैलन डी ऑर्डर बैलन डी और अवार्ड क्या है? तो खेल में मिलने वाला एक पुरस्कार है। बैडमिंटन विश्व महासंघ ने किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो बैडमिंटन विश्व महासंघ ने लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से प्रकाश पादुकोण को सम्मानित किया है। क्रिकेट बॉल कितने ग्राम की होती है? तो क्रिकेट बॉल 155.9 और एक ग्राम के बीच की होती है। क्रिकेट कौन सी गेंद से खेला जाता है? तो कूकाबुरा, ड्यूक और एसजी, इन तीनों ही गेंद से क्रिकेट खेला जाता है। क्या फ्री हिट पर स्टंप आउट होता है या नहीं? तो हाँ, फ्री हिट पर स्टंप आउट होता है। पुलेला गोपीचंद की पत्नी कौन है? तो पीवीवी लक्ष्मी पुलेला गोपीचंद की पत्नी है। भारतीय क्रिकेट टीम के नए मुख्य कोच कौन बने हैं? तो राहुल द्रविड़ भारतीय क्रिकेट टीम के नए मुख्य कोच बने हैं। तो दोस्तों ये थे आपके मुख्य क्वेश्चंस। अगर आपने कहीं से भी पढ़े हैं तो ये प्रश्न आपसे बने होंगे, अगर नहीं बने हैं तो एक बार और वीडियो देख के सारे क्वेश्चंस याद कर लीजिए, क्योंकि इनमें से एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं प्रश्न जो सीधे सीधे आपको स्क्रीन पर दिखेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में नेक्स्ट वीडियो के साथ में। चैनल पर बने रहिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल नॉलेज पंडित पर। मैं रंजीत पांडे आप सभी के लिए इस वीडियो में 60 प्रश्न लेकर आया हूं जीके के। आपने कहीं से भी पढ़ाई करी है, चाहे ऑनलाइन या फिर आप बुक से पढ़ रहे हैं, इन 60 में से मैक्सिमम क्वेश्चन आपसे बनना चाहिए, क्योंकि ये पिछले कई वर्षों से लगातार एग्जाम्स में पूछे जा रहे हैं। आप खुद देखेंगे कौन से प्रश्न किस एग्जाम में पूछे गए हैं। मैंने हर प्रश्न के नीचे ये मेंशन किया है। वीडियो पर अगर आप हमारे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम रोज़ अपडेट करते हैं वीडियोस और आपके लिए यहाँ पर नए नए टॉपिक्स के वीडियो लेकर आते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और अपने ग्रुप्स में शेयर भी करिएगा। चलिए हम शुरू करते हैं। ज्ञानोदय पत्रिका के संपादक कौन थे? तो ज्ञानोदय पत्रिका के संपादक कन्हैया लाल मिश्र, जिन्हें हम प्रभाकर नाम से भी जानते हैं।
यूक्लिड लेखा गणित का संस्कृत में अनुवाद किसने किया था? तो जगन्नाथ जी ने यूक्लिड रेखा गणित का संस्कृत में अनुवाद किया था। मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा कहाँ पर है? तो मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा बीजापुर में स्थित है। राज्यसभा में सदस्य बनने के लिए किसी भी व्यक्ति की कम से कम आयु कितनी होनी चाहिए? तो राज्यसभा में सदस्य बनने के लिए किसी भी व्यक्ति की कम से कम आयु तीस वर्ष होनी चाहिए। तुर्की के राष्ट्रपति कौन हैं? तो रेसेप तैयप एर्दोगन तुर्की के राष्ट्रपति हैं। रिपब्लिक पार्टी ऑफ इंडिया के संस्थापक कौन थे? तो B R Ambedkar Republic Party of India के संस्थापक थे। राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? तो सेवर राजस्थान में राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र स्थित है। बाड़ौली के मंदिर किस मंदिर शैली से संबंधित हैं? तो बाड़ौली के मंदिर वैसर मंदिर शैली से संबंधित हैं। हाथी गुम्फा अभिलेख के शासक के विषय में जानकारी का स्रोत है। तो हाथी गुम्फा अभिलेख खारवेल राजाओं के विषय में जानकारी का स्रोत है। अंग्रेज भारतीयों का रक्त चूस रहे हैं, यह विचार किससे संबंधित है? तो अंग्रेज भारतीयों का रक्त चूस रहे हैं, यह विचार रमेश चंद्र दत्त जी के हैं। उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय कौन सा है? तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय, जो कि इलाहाबाद में है, उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय है। उत्तर प्रदेश सरकार की आय का सबसे बड़ा भाग किससे प्राप्त होता है? तो उत्तर प्रदेश सरकार में आय का सबसे बड़ा भाग सामान्य व्यापार कर से प्राप्त होता है। हैंडबुक ऑफ एग्रीकल्चर प्रकाशित कहाँ से होती है? तो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद से हैंडबुक ऑफ एग्रीकल्चर प्रकाशित होती है। उत्तराखंड में एक ग्राम सभा की स्थापना कहाँ कैसे की जाती है? तो उत्तराखंड में एक ग्राम सभा की स्थापना राज्य सरकार द्वारा की जाती है। उत्तराखंड में जड़ी बूटियों की प्राप्त होने वाली किस्में लगभग कितनी हैं? तो उत्तराखंड राज्य से जड़ी बूटियों की प्राप्त होने वाली किस्में लगभग 500 हैं। उत्तराखंड में उगाई जाने वाली फसलों का सबसे महत्वपूर्ण समूह क्या है? तो उत्तराखंड में धान, गेहूं, मंडुआ और आलू सबसे प्रमुख रूप से उगाई जाती हैं। उत्तराखंड में कृषि भूमि नापने का पैमाना क्या है? तो नाली और मुट्टी उत्तराखंड में कृषि भूमि नापने का पैमाना है। भारत के प्रथम लोकपाल कौन है? तो पिनाकी चंद्र घोष जी भारत के प्रथम लोकपाल हैं। देश का पहला पूर्ण सौर ऊर्जा संचालित जिला न्यायालय कौन सा है? तो देश का पहला पूर्ण सौर ऊर्जा संचालित जिला न्यायालय खूंटी है। भोपाल कितनी पहाड़ियों पर बसा हुआ है? तो भोपाल पांच पहाड़ियों पर बसा हुआ है। वर्तमान में दिल्ली का उपराज्यपाल कौन है? तो विनय कुमार सक्सेना वर्तमान में दिल्ली के उपराज्यपाल हैं। इंडियन ओपिनियन समाचार पत्र की शुरुआत किसने की थी? तो मोहनदास करमचंद्र गांधी जी ने इंडियन ओपिनियन समाचार पत्र की शुरुआत की थी। शिक्षा की वर्धा योजना किसके द्वारा प्रस्तावित थी? तो शिक्षा की वर्धा योजना महात्मा गांधी द्वारा प्रस्तावित थी। तीन कठिया अनुबंध किस आंदोलन से संबंधित है? तो तीन कठिया अनुबंध चंपारण सत्याग्रह से संबंधित है।
भारत में विद्युत तार के जनक कौन थे? तो भारत में विद्युत तार के जनक लॉर्ड डलहौजी थे। ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? तो राजा राम मोहन राय ब्रह्म समाज के संस्थापक थे। बिहार समाजवादी पार्टी का गठन किसने किया था? तो फूलन प्रसाद वर्मा ने बिहार समाजवादी पार्टी का गठन किया था। मार्स गैस किसे कहा जाता है? तो methane C H four marsh gas के नाम से भी जानी जाती है। जाति का प्रजातीय सिद्धांत किसने दिया था? तो हर्बर्ट होप रिस्ली ने जाति का प्रजातीय सिद्धांत दिया था। खालसा पंथ की स्थापना कब की गई? तो वर्ष 1699 में खालसा पंथ की स्थापना की गई थी। टाइगर राज्य किसे घोषित किया गया है? तो मध्य प्रदेश को टाइगर राज्य घोषित किया गया है। विश्व का सबसे बड़ा मछली उत्पादक देश कौन है? तो चीन विश्व का सबसे बड़ा मछली उत्पादक देश है। तमड़िया जनजाति कहाँ पर निवास करती है? तो झारखंड क्षेत्र में तमड़िया जनजाति निवास करती है। राम तिल में तेल की मात्रा कितनी पाई जाती है? तो सफ़ेद तिल राम तिल में तेल की मात्रा सैंतीस से सैंतालीस प्रतिशत तक पाई जाती है। कौन से राष्ट्रपति लोकसभा अध्यक्ष भी रहे हैं? तो नीलम संजीवा रेड्डी जी लोकसभा अध्यक्ष भी रहे हैं और राष्ट्रपति भी रहे हैं। हाइड्रोजन सल्फाइड प्रदूषण का मुख्य स्रोत क्या है? तो सड़ते हुए वनस्पति एवं पशु पदार्थ हाइड्रोजन सल्फाइड प्रदूषण का मुख्य कारण है। भारत में पहला रबर टायर आधारित मेट्रो कहाँ पर बनाया गया है? तो भारत में पहला रबर टायर आधारित मेट्रो ये नासिक में बनाया गया है। जैव विविधता हॉटस्पॉट कहाँ पर है? तो पश्चिमी घाट भारत का जो क्षेत्र है वह जैव विविधता के लिए एक महत्वपूर्ण हॉटस्पॉट है। तुलसी के पौधे का औषधि महत्व किसकी उपस्थिति के कारण है? तो तुलसी के पौधे में फिनॉल एवं फ्लेवेनॉइड उपस्थित होते हैं जो उसके औषधीय गुण को बढ़ाते हैं। पूर्वी उत्तर प्रदेश की पहली केबल कार सेवा किस जनपद में शुरू हुई है? तो पूर्वी उत्तर प्रदेश की पहली केबल कार सेवा जो है मिर्जापुर जनपद में शुरू हुई है। राम प्रसाद बिस्मिल को फांसी कहाँ दी गई थी? तो गोरखपुर जेल में राम प्रसाद बिस्मिल जी को फांसी दी गई थी। ब्रिटिश भारत में सैन्य बल पर कितना खर्च होता था? तो केंद्रीय राजस्व का 40% ब्रिटिश भारत में सैन्य बल पर खर्च होता था। राजगीर कुंड में गर्म पानी कहाँ से आता है? तो राजगीर कुंड में गर्म पानी सप्तपर्णी गुफाओं से आता है। नारायणी गर्म झरना कहाँ पर है? तो राजस्थान राज्य में नारायणी गर्म झरना उपस्थित है। पिछड़ी जाति आयोग के प्रथम सभापति कौन थे? तो काका साहेब कालेलकर पिछड़ी जाति आयोग के प्रथम सभापति थे। नदी का जल प्रदूषण किससे नापा जाता है? तो जल में घुली ऑक्सीजन की मात्रा से नदी का जल प्रदूषण नापा जाता है। मिताली एक्सप्रेस किन दो शहरों के बीच चलती है? तो मिताली एक्सप्रेस ढाका और न्यू जलपाईगुड़ी के बीच चलती है। जयजाग भुक्ति किसका प्राचीन नाम था? तो बुंदेलखंड क्षेत्र का प्राचीन नाम था जयजाग भुक्ति। संगम योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो विकलांगों की कल्याण वृद्धि करना संगम योजना का मुख्य उद्देश्य है। किस सुल्तान ने साम्राज्य की सीमाओं की सुरक्षा हेतु विशेष सेना को नियुक्त किया था? तो साम्राज्य की सीमाओं की सुरक्षा हेतु विशेष सेना को नियुक्त किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। भिलाई लौह इस्पात कारखाना कहाँ है? तो छत्तीसगढ़ राज्य में भिलाई लौह इस्पात कारखाना है।
ब्रेंट इंडेक्स किससे संबंधित है? तो कच्चे तेल की कीमतों से ब्रेंट इंडेक्स संबंधित है। मकड़ियों द्वारा उत्पादित रेशम क्या कहलाता है? तो गोसामर रेशम मकड़ियों द्वारा उत्पादित रेशम कहलाता है। सर्वोत्तम प्रकार का कोयला कौन सा है? तो एंथ्रेसाइट कोयला सर्वोत्तम प्रकार का कोयला है। कौन सी एक संवैधानिक संस्था है? तो भारतीय निर्वाचन आयोग एक संवैधानिक संस्था है। किस देश में आय का पुनर्वितरण करने का सर्वोत्तम मार्ग क्या है? तो किसी देश में आय का पुनर्वितरण करने का सर्वोत्तम मार्ग प्रगामी व्यय से संयुक्त प्रगामी कराधान है। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो अनाईमुड़ी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। कलादान मल्टी मॉडल परिवहन परियोजना किन देशों को जोड़ती है? तो कलादान मल्टी मॉडल परिवहन परियोजना भारत और म्यांमार को जोड़ती है। भारतीय वन्यजीव बोर्ड की स्थापना कब हुई? तो उन्नीस सौ बयासी में भारतीय वन्यजीव बोर्ड की स्थापना हुई। तो दोस्तों ये थे आपके साठ क्वेश्चंस। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें, जिससे आपको रेगुलर अपडेशन मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।